अखंड मंडलाकारम व्याप्तम येन चराचरम तत्पदम दर्शितम येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। मैं डॉक्टर सी एल महोलिया स आचार्य संस्कृत, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय किशनगढ़ अजमेर। आज हम स्नातकोत्तर पूर्वार्ध Sanskrit विषय के चतुर्थ प्रश्न पत्र के अंतर्गत लघु सिद्धांत कौमुदी में भाव कर्म प्रकरण में के निरंतरता में अस्तावी रूप सिद्धि बनाएँगे। अस्तावी स्तु धातु, Sanskrit में देखिए, स्तु धातु कर्मणि लुंग लकारे भाव कर्मण हो इति सूत्रेण आत्मनेपद संज्ञायाम। लुंग स्थाने त प्रत्यय अडागमे च अनुबंध लोपे अ स्तु ता इति जाते चलौ चुण भाव कर्मणौ इति सूत्रेण चले स्थाने चिण आदेशे अनुबंध लोपे अ स्तु ई ता इति जाते अचोणिति इति सूत्रेण वृद्धौ एचो यवायावः इति सूत्रेण आव आदेशे चिणो लुक इति सूत्रेण तकारस्य लोपे अ स्ता वि इति जाते अजीनम परेण संयोजम इति नियमात् संयोगे अस्तावी इति रूपम सिद्धम। स्तावी के अलावा स्ताविता, स्तोता, स्ताविसाताम और अस्तोसाताम रूप सिद्धि आप स्वयं करेंगे। इसमें कोई कठिनाई हो तो आप हमें पूछ सकते हैं। आगे जो धातु है रीगतौ, रीगतौ धातु से जैसे अरियते बनता है, अरियते, स्मर्यते, सस्मरे इत्यादि जो रूप सिद्ध, रूप सिद्धि है वो हम करेंगे। रीगतौ गुणोर्तीति गुणाः अर्यते स्मृति स्मरणे समर्यते सस्मरे उपदेश ग्रहणात् चिण्वद्दिटि चिण्वद्दिट् आरिता अर्ताः स्मारिता स्मर्ताः अनिदीतामिति न लोपः सृश्यते इदित्तस्तु नन्द्यते संप्रसारणम इज्यते। रीगतौ अर्यते जो है, री धातु से कर्म वाच्य में लट लकार आया। अर्यते रूप सिद्धि जब करेंगे, री, री धातु है यहाँ कर्म वाच्य है, लट लकार आया। भाव कर्मणो सूत्र द्वारा आत्मनेपद संज्ञा हुई, लट के स्थान पर तय आदेश हुआ। सार्वधातुक संज्ञा, सार्वधातु के यक से यक प्रत्यय, टित आत्मने पदानाम इत्यादि सूत्र द्वारा टित आत्मने पदानाम टेरे सूत्र से तकार के आकार को एकार एत्व री यते ऐसी अवस्था बनेगी। गुणो गुणो अर्तिर संयोगाध्यो सूत्र द्वारा री को गुण आकार और उरणरपरह सूत्र की सहायता से अर्गुण रपर करके अरियते और संयोग होकर के अरियते रूप बनेगा। आप इसको संस्कृत में लिखें, कई बार इसको परीक्षा में पूछा जाता है। री धातो कर्मवाच्ये लट लकारे भाव कर्मणो इति सूत्रेण आत्मनेपद संज्ञायाम लट स्थाने तकारादेशे सार्वधातुक संज्ञायाम सार्वधातुके यक इति सूत्रेण यक प्रत्यये टित आत्मनेपदानां टेरे इति सूत्रेण एत्वे अकारस्य स्थाने एकारे री जमा यते इति जाते गुणो अतिर्संयोगाध्यो इति सूत्रेण ऋकारस्य स्थाने अगुणे उरणरपरः इति सूत्र सहायतया ऋकारस्य स्थाने अर्गुणे। रपरे कृत्वा अझीनं परेण संयोज्यम इति नियमात् संयोगे अर्यते इति रूपम सिद्धम। जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, स्मर स्मरणे रीगतो तो अर्यते जो रूप सिद्धि है वो हमने अभी बनाई। इसके बाद है सस्मरे ससमरे जो सिद्धि है वह आप करें। ससमरे मैं बता देता हूँ थोड़ा सा। स्मर धातु से कर्म वाच्य में लिट लकार, आत्मनेपद संज्ञा और लिट को त आदेश। लिटस तस झयो रे सिच रेच सूत्र द्वारा तकार को एस आदेश। स्मर को लिटि धातु से द्वित्व, लिटि धातुरनभ्यास से द्वित्व, अभ्यास संज्ञा, ऊरत सूत्र द्वारा री को अत और रपर करके उरण रपर से रपर करके स्मर स्मर ए बनता है। सरपूर्वाखय सूत्र द्वारा सकार का शेष अन्य का लोप हो जाएगा। गुणों अर्तिर संयोगाध्यो सूत्र द्वारा उरण की सूत्र की सहायता से रिकार को अर्गुण हो गया। स समरे इति जाते अझीनम परेण संयोजम इति नियमात् सस्मरे यह रूप बनेगा। इति रूपम सिद्धम। ससमरे इति रूपम सिद्धम। उपदेश ग्रहणात् तो यहाँ उपदेश ग्रहण क्यों कहा है? री धातु से लुट लकार में री, तास और त इस अवस्था में नित्यत्व गुण करने पर अर, तास, तय बनता है। यह अर धातु अजंत नहीं है, फिर भी शैशित स्युट यहाँ सूत्र से उपदेश पद के कारण उपदेश अवस्था में अजंत धातु से णिच्वत भाव हो, यह अर्थ प्राप्त होता है। री उपदेश अवस्था में अजंत है, अतः णिच्वत भाव एवं इटी होता है। इसके बाद आरिता और आर्ता ये दो रूप बनते हैं। आरिता और अर्ता के अंतर्गत आरिता रूप सिद्धि अक्सर परीक्षा में पूछे, पूछी जाती है। आरिता को आप देखिए, इसको हम री धातु के कर्म में अनद्यतन लुट से लुट आया, वो भाव कर्मणों से आत्मनेपद संज्ञा हुई और लुट को तकार आदेश। शतासी लुटो सूत्र से तासी प्रत्यय आर्धातुक संज्ञायाम नित्यत्वात् सार्वधातुक आर्धातुकयो सूत्र द्वारा उरणरपरह सूत्र की सहायता से अर्गुण शैशुत तासीसु इत्यादि सूत्र द्वारा चिण्वत भाव और इटागम। अर ई तास तय बना अतः उपधाया सूत्र से वृद्धि, आरी तास तय बना और लुटा प्रथम से डारो रसा सूत्र द्वारा तकार को डा आदेश। डित्व सामर्थ्यात सूत्र द्वारा आस का लोप करके आरिता बना, चिण्वत भाव एवं इट के अभाव में अर्ता बनता है। तो आरिता को अगली कक्षा में हम Sanskrit में पढ़ेंगे। अस्तु।